बाड़ो को माटे इम्मुनिटी सत्रनू आयुचन करियो भावी पेडिना सलामा स्वास्ते अंगे कटी बद्दारना भागरूपी डाबर हाउस्ताकरनी हेल्द फूट ड्रिंग डाबर वीटाई स्कूले जयता बाड़ो कोनी रोक प्रदिकारक शक्ती बदार्वाना मात्वंगे जागरूती फेलावा माटी मेगा इम्मुनिटी अव प्रसंगी बाद करता डाबर इंडिया लिमिटेट मां कॉर्पोर्टेट कम्यूनिकेशन्स ना मैनेजर श्रीदिनिश कुमारे जनावियोतु के स्कूलों मां प्रत्यक्ष वर्गोश्चरू थाई गया हुवाती प्रत्यक बाड़क मांटे मजबोत रोक प्रतिकारक शक्ती प्रात्मेक जरुर्याद श्रक कारणके आपने हजी कुरोना महामारी माथी बहराव्या नथी। लखनव, चंदिगड, कानपुर, अमदावाद, हैद, उरंगाबाद अने पटनार जिवा, बार शेरों मा अग्रनी एनर्जियों स्कूलों साथी हाथ मिलावे आश डाबर भीटा, स्वाधिस्ट चॉकलेटी ड्रिंक मा अयरुवेद ना गुनों लईने आपेश चेचाती पंदर वरशनी वईना बाड़ों को मा हाड का अने स्नायों ना विकास ने प्रोस्थाना पेश अने मगर्जना, स्वास्ते, सिक्षन थाथा एका ग्रता मा सुधारोला वाना मंदत रुप थाई छे तेन कुमार उमेदियों हतो जिसमें बच्चों को बताया गया क्या खाना चीए है तो आप के बारे में बताया गया है यह also जैसे कि आप जानते हैं कि हमारा डाबर बीटा एक आईरवेटिक मेडिसिन है इसमें 30 आईरवेटिक हाप्स है जो आपको इम्मुनिटी में बहुत हेल्प करता है जी आज हमने इम्मुनिटी के सेशन किया है बच्चों को जागरूख किया है भली हम कुविट से बहार आ रहे हैं लेकिन अभी भी वो कुविट पैंडेमिक खतम नहीं हुआ है हमें इम्म्यूनिटी के बारे में जाग्रुक करना है बच्चों को और हम चाहते हैं कि आगे ऐसे पेंडेमिक ना है अरनी बारे से आर इंगरोर स्थित गुरुकुल विद्धिया लेखाते आजे त्रणशों विद्धियार्थियोंने ले इम्यूती वधारव माटे सु करू जोए एना माटे डाबर प्रुडिक ना दोक्टर फिजो रोडी डोक्टर आतु सोसदी राठोट अहिं अंपस्तित रहे आता अने विद्धियार्थियोंने इम्यूती वधारव माटे शु खावु जोए बच्चों को पता होना चीए कि इम्यूनिटी हमारी बाड़ी में कैसे काम करती है और एसी कौन-कौन सी चीजे हैं जिससे हम अपनी इम्यूनिटी को बढ़ा सकते हैं और रोक से बचने के लिए हम एसी क्या-क्या चीजे कर सकते हैं जिससे हम ज्यादा विबार ना पुड़े हैं जी मेरा नाम डॉक्टर आशुतोस सिंग राठोड है मैं पीडियाट्रिशन हूँ और करेंटली अकैडमी ओफ पीडियाट्रिक्स उटाथा का प्रसीडेट हूँ तर नाम पूँ पूँ चाँ पीडियाट्रिक्स उटार नाम पूँए राठोग्टर बवालो दिससे हम पीडियाट्रिक्स पीडियाट्रिक्टर आश्पलेट्न हूँ